of control तक Taliban ले आए क्योंकि हम उनको अच्छी तरह से भूनेंगे ये जो आर्तों को मार मार के चौधरी बन रहे हैं तीस मारखा बन रहे हैं विचारी बांद के हाथ औरतों के कोड़े मारते हैं पत्थरों से मार मार के विचारीयों को मार डालते हैं और बड़े अपने आपको सूर्मा दिखाते हैं इनको असली लड़ाई का भाव आटे डाल का भाव पता चलेगा और अगर जाइन ओफ कंट् भारत की फौज को चीज़ाने अभी तक P.O.K. ले लिया होता तो यह सारी नौबत ही नहीं आती आपके पाकिस्टावारी फौजें अगर P.O.K. में होती साल पहले या डेड़ साल पहले तब फिर यह अफगानिस्तान में तालिबान और पाकिस्तान का बढ़ना मुश्किल हो अब तालिबान का इस्तुमाल करेगा पाकिस्तान तालिबान को कश्मीर के बॉडर तक लाएगा अरे पहले समझो कि हो क्या रहे हैं है क्या तुम्हें खुद तो पता है आखिरकार तालिबान जो ये जो 35-36 कबीले है मेजर जनरल ये ही अभी तालिबान को नहीं छोड़ें और पाकिस्तान का ये जो घिनोना सपना है ये हम पूरा नहीं होने दे सकते हमको उसकी तैयारी करनी पड़ेगी अभी से मेजर जनरल मेजर जीरी बक्षिया और फिर एक ब्रेकिंग यूज आ रही है जिसे बिल्कुल देखे मैं कहता हूँ कि भारत की फौज को बड़ी खुशी होगी अगर ये लाइन ओफ कंट्रोल तक तालिमान ले आए क्योंकि हम उनको अच्छी तरह से भूनेंगे ये जो औरतों को मार मार के चौदरी बन रहे हैं तीस मारखा बन रहे हैं विचारी बांध के हाथ औरतों के कोड़े मारते हैं पत्थरों से मार मार के विचारीों को मार डालते हैं और बड़े अपने आपको सूर्मा दिखाते हैं इनको असली लडाई का भाव आटे डाल का भाव पता चलेगा जब किसी असली फॉज से लड़ना पड़ेगा या पंजशीर घाटी में और अगर लाइन ओफ कंट्रोल की तरफ आने की इनों ने हिमाकट करी भूल से भी करी तो इनकी लाशों के हम कालीन बिछा देंगे बहुत उसकता से इंतजार है भारत की फॉज को कि ज़रा ये तोपों की मारस है बोफोर की और ग्राड मल्टी बैरल रॉकेट लांचर की इनकी धजिया और परखचे उड़ा देंगे हम तो इनको पता चल जाएगा फॉज क्या चीत होती है भावी हो जाए और फिर वो अंदर घुसके अपना पैसा लगा के जो मीमर्जी कर सकेगा ये प्रॉब्लम एकदम खड़ी हो जाएगी पर भारत ने एक चीज भूल गया करना अगर भारत ने अभी तक प्योके ले लिया होता तो ये सारी नौबत ही नहीं आती आपके पाकि हमने प्योके ले लिया होता तो सीपी इसी के लाले पड़ गए होते हमने ये बड़ी स्ट्रेडिजिक एरर की पर कोई बात नहीं अब भी हम स्टार्ट कर सकते हैं प्योके लेना अगर आपने प्योके लेना अभी भी स्टार्ट कर दिया तो तालिबान की मूवमेंट बिलक लालाग हो जाएगा पर अगर हमने करने में देरी कर दी तो ये मौका निकल जाएगा पर पाकिस्तान बंबारी के टाइम अमेरिका की बिलकुल नहीं भाग लेगा और यहां में पंच शीर बख्त दो सबके जीत होगी और इस समय आप देख लेना कि जिस तरीके तक ताले बार अडवांस किया था उसी तरीके से रिट्रीट करना शुरू करेगा जो शेर के बच्चे को आप जो है मारने की कोशिश करोगे खदेडोगे खरीद लोगे जैसे सब को खरीदा है बाकी अफगानिस्तान की फौज के कमजोर लोगों को तो साब देखिए अफगानिस्तान में कभी कोई असली फौज आई नहीं तो ताजिक उसमें खाजा रहा है जो कि लेंट देंसेल्स टू बैरेक लूग डिसिप्लिन ऑफ और बॉर्डन आर्मी यह साहब लड़ नहीं सकते यह औरतों की पिटाई करकर के दुनिया में इनका महिमा मंदन करा रहा है अमेरिका और च झाल